Hello everyone, कैसे हो, आप सभी लोग आई होगा, आप बहुत अच्छे होंगे और इच्छे से त्यारी भी चल रही होगी, सो आज हम करने वाले हैं मतली MCQ सिरीज का Part 11 for the month of April, अगर आपने इसका previous part नहीं दिखा है, तो आप आई बटन पे क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे आपको इसका लिंक विजिबल हो जाएगा, और इस लेक्छे के जो PDF है, वो आपको हमारे टेलिग्राम चानल पे मिल जाएगी, जिसका लिंक वे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप में दिया हुआ है, तो आप इसे जॉइन कर सकते हैं, तो चलिए जिसके स्टार्ट करेंगे आज का लिख्शन, तो पहला क्वेशन आपका है, तो कॉंसे स्टेट में यह साइज है, वो फाइंड आउट की गई है, तो आंसर आपका हो जाएगा, इस फाउंड इन दी तलंगाना स्टेट, तीक है, आंसर इस ऑप्शन नमबर बी, अब जो यहाँ पर टीम थी, आर्केलोजिस्ट की, यहनों ने डिस्कॉवर किया है, यूनिक आईरन इज मेटलिथिक साइट अट दी, ओरा गुटा नियर दी बंदाला विलेज ओफ एसस तडवाई मंडल और मुलुगू डिस्टिक ओफ तलंगाना, चीक है, अब इसी के साथ साथ हैं यहाँ पर दो न्यू जो है, टू न्यू रॉक आर्ट साइट जो है, वो कोठा गुंडम, दिस्टिक ओफ तलंगाना, चीक है, और यहाँ पर देवारला बंदा मुला, जिसको यहाँ पर डिपिक्शन दी गई है, कि यह प्रडिट किया गया है, कि इसमें जो है, आपके आनिमल्स दिख रहे हैं, कोई हुमन्स यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं, ठीक इसमें टॉप रैंक हासिल की है, हमद इंट्रनाशन एर्पोर्ट दोहा कतार में, ठीक है, आंसर यहाँ आपके उचाए का ओप्शन नुबर सी, इसके इलावा, सेकेंड नंबर पे आपका जो है, इंट्रनाशन, सिंगापूर के इंट्रनाशन एर्पोर्ट था, ठीक है, ज 2023's Airport of the Year, अब इसी के साथ 2024 में 2nd rank हासिल की है, इसने और साथ में ही इसे और कॉंसे टाइल दिये गए है, Best Airport in the Asia and World Best Airport Immigration Services, ठीक है, नेक्स्ट है आपका साउथ कोरिया का एर्पोर्ट जिसके 3rd rank है, और इसे वर्ल्स मोस्ट फामिली फ्रेंडली एर्पोर्ट पर 2024 दिया गया है, अब बात करते हैं यहां पर टॉप 10 की, तो दोहा हामित का जो एर्पोर्ट है, यह पहले नमबर पर था, 2nd पर सिंगापूर, चांगी, 3rd, सियोल, इंचियोन और साउथ कोरिया, ठीक है, जिसकी रांग 4th थी 2023 में, टोक्यो हनीडा, इसकी रांग 3rd थी 2023 में, टोक्यो न तरी था, इसकी रांग 9th रांग in 2023, परेश C.D.G. जिसकी 5th रांग थी ठीक है, और इसकी 6th रांग है, दोबाई का एरपोर्ट है, इसकी 17th रांग थी 2023 में, और इसकी 7th रांग है, टीक है, म्यूनिज 8th रांग में था, लास्ट ये 7th रांग पे था, ठीक है, जोरिश जो है, इसकी भी 9th रांग है, अभी करेंटली 2024 की, और 2023 में इसकी 8th रांग, ठीक है, और जो स्तानबुल है, ये आपका 10th रांग पे रहाए भी, और स्तानबुल का एरपोर्ट है, और 6th रांग पे ये 2023 में था, फाइन, अब स्टाटिक इंफोर्मिशन देख लेते हैं, जो व की गई थी, when the Skytrax launched its first global airport customer satisfaction survey, ठीक है, अब इसे जो है, Oscars of the aviation industry भी बोला जाता है, तो ये भी धियान पर रखना है, अब Skytrax जो है, इसका headquarter कहा है, लंडन, UK में, और इसे established किया गया था 1989 में, ठीक है, बाकी यहां पे और टाइटल्स देख लेते हैं, कौन से एरपोर्ट को क्या-क्या जो है, अब इसे एरपोर्ट जो है आपका जपान का, इसे वर्ल्ड और एशिया's cleanest airport for 2024, ठीक है, वर्ल्ड बेस्ट एरपोर्ट पैसेंजर with a reduced mobility and accessible facilities, नेक्स्ट आपका है, बेस्ट एरपोर्ट by passenger numbers in 2024 with over 70 million passengers, ठीक है, नेक्स्ट एरपोर्ट है, टोक्यो नरीता इ service दिया गया है, 2024 के लिए, ठीक है, नियो, चितोस, इंटरनाशनल एरपोर्ट, वर्ल्ड मोस्ट इंप्रोवड एरपोर्ट in 2024, देन, चुबू, संत्रेट, इंटरनाशनल एरपोर्ट, वर्ल्ड बेस्ट रीजनल एरपोर्ट for the 10th consecutive year, और ये सारे आपके जपान के एरपोर् हमाद इंटरनाशनल एरपोर्ट की जो कतार का है, इसे वर्ल्ड बेस्ट एरपोर्ट, शॉप्पिंग for second consecutive time दिया गया है, ठीक है, बेस्ट एरपोर्ट in the Middle East, ये 10th time मिला है इसे, देन, रोम, फ्योमी, सियानो एरपोर्ट जो इतली का है, ठीक है, इसे वर्ल बेस्ट एरप in Europe for the second successive year मिला है, ठीक है, then Cape Town Airport of South Africa and South Africa एक और आपका एरपोर्ट यहां पर इंफ्लूट किया गया है, विज इस दुर्बन किंग शाका, ठीक है, ये दोनों एरपोर्ट है, आप जो Cape Town वाला एरपोर्ट है, इसे बेस्ट एरपोर्ट इन आफरिका और बेस्ट एरपोर्ट स् अब इंडिया के बात करें, तो Cape Town International Airport जो है आपका बांगलरू कर्नाटिका में, इसे बेस्ट रिजनल एरपोर्ट इंडिया और साउथ एशिया के लिए अबॉर्ट दिया गया है, और इसकी रांग ग्लोबली है 59th ठीक है, लास्ट येर इट वास 69th, देन आप जो Cape Town International Airport का Terminal 2 है, इसे जो है second position मिली है globally as a world's best new airport terminal, ठीक है, and Terminal 2 operational जो हुआ था आपका, ये 2023 से operational हुआ था, ठीक है, now अब इस terminal को UNESCO का Pricks Versailles, world's most beautiful airport award भी मिला है, and leadership in energy and environment design, platinum certification भी मिला है, ठीक है, then Delhi Indian National Airport की बात करें, तो इसकी rank थी आपकी 36th globally, and it is emerged as a best airport in India and South Asia, then Mumbai International Airport, ये आपका महराश्रा में है, और इसकी rank जो है, इस बार कम हुई है, earlier it was 84th, and now it is 95th, ठीक है, Hyderabad International Airport की बात करें, तो इसकी rank अपकी अच्छी हुई है, इंप्रोव हुई है, 61th rank है, last year it was 65th rank, ठीक है, and it is, it was named as a best airport staff service in India and South Asia, ठीक है, then JW Marriott, New Delhi atrocity, इसको जो है, अबर यहाँ पर मिला है, best airport hotel in India and South Asia का, clear है, now next question है, dash became the 38th country, to sign NASA's Atomis Accord which established a practical set of guidance for peaceful space exploration and use of outer space, ठीक है, तो इसमें जो Atomis है, ठीक है, Atomis Accord, इसका 38th member consequence country बनी थी, तो it is Sweden, ठीक है, answer यहाँ पर क्या हो जागा, आपका option number E, ठीक है, अब जो यह agreement है, यह agreement sign किया था, आपका, Maths Pearson ने, जो Minister of Education है, Sweden के, and Eric D. Ramanathan, जो Ambassador of USA to Sweden है, ठीक है, हम बात करें, Atomis Accord की, Atomis Accord जो है, यह आपका jointly launch किया गए था, NASA और US Department of State, सब्सक्राइब लाँच किया था, 2020 में, ठीक है, with an aim of advancing bilateral and multilateral space corporation between the signatories, ठीक है, जो भी से sign करेगा, उनके बीच में, यह basically advance करेगा, bilateral and multilateral space corporation को, ठीक है, next point क्या है, Atomis Accord जो है, it was formally signed by the 13th October 2020, और इसके 8 आपके founding member थे, यह countries थे, जिससे Australia होगा, Canada, Italy, Japan, Luxembourg, United Arab Emirates, then United Kingdom and USA, तो यह आपके 8 founder थे, इसके founding member थे, ठीक है, and जो Atomis Accord है, यह आपका non-binding agreement है, जिसमें कोई financial commitments के बारे में नहीं आपे include किया गया है कुछ भी, ठीक है, then it laid the framework for the implementation of a key obligation from the outer space treaty 1967, ठीक है, इसी के साथ यहाँ पर एक और चीज़ आपको note करनी है, कि जो as of 16th May, ठीक है, as of 16th May 2024, इस Accord Mission में, जो Atomis Accord है, इसमें total 40 countries जो है, इसके member बन चुकी है, यहाँ पे आप जो है, पूरी list इसके देख सकते हो, ठीक है, वीडियो पॉस करके अराम से देख लीजिए अब, next है, name the organization that has celebrated its Silver Jubilee, 25 ESS ने complete किये है, on 19th April 2024, ठीक है, कौनसी organization है यह, it is IRDAI, कौनसी organization है, IRDAI, ठीक है, जिसके शुरवात आपकी, जो है, 2000 में की गई थी, 19th April 2000 में, ठीक है, It was formed as a Saturatory Body under the IRDAI Act 1999, and was incorporated on the 19th April 2000, ठीक है, अब यहापे एक question आपको पूशा सकता है, कि जो IRDAI है, यह, कौनसी committee के recommendation पे बनाई गई थी, ठीक है, तो यह, आपकी committee ही थी, मलोत्रा committee, It was your मलोत्रा committee, ठीक है, यह धियान में रखना है, और इसके head कौन थे, इनका नाम है, RN मलोत्रा, क्या नाम था, RN मलोत्रा, जो former आपके governor रह चुके थे, former governor थे, आपके RBA के, ठीक है, यह, इस committee के chairman थे, जिनके, जिन्हों ने जो report summit की थी, उस पे based, आपका जो है, उसके बाद जो है, IRDII का formation किया गया था, ठीक है, अब इसके बारे में more detail आपको देखनी है, तो I button पे मैंने video का link add किया है, यहाँ पे आप इसको प्रेस करके video देख सकते हैं, ठीक है, अब IRDII की बात करें, स्टार्टिक information की, तो इसके chairman कौन है, करेंटली, देवशीश पांडा, हेड़कोर्टर इसका लोगरेट है, आहितराबाद, तेलंगाना में, ठीक है, next है, the IRDII has removed the age cap on buying the health insurance policies effective from DASH, तो IRDII ने यहाँ पे age cap remove की है, किस चीश के लिए, health insurance policies के लिए, और यह effect में आगया था आपका 1st April 2024 से, ठीक है, तो answer यहाँ पे क्या हो जाएगा, it is option number A, अब यहाँ पे, जो है, easily health insurance जो है, परचेस किया जा सकेगा, ठीक है, पहले क्या होता था, कि यहाँ पे, जो individuals है, जिनकी age 65 years है, they were restricted from purchasing the new insurance policies, ठीक है, तो आब यह चीश नहीं रहे गई है, fine, अब की points देख लेते हैं, जैसे IRDII ने instruct हिया है, health insurance providers को या companies को, यह introduce करें, tailored policies for specific demographics, जैसे senior citizens के लिए specific policies लाई जाए, ठीक है, next point क्या बोला है, जो IRDII है, इन उनने decrease किया है, health insurance waiting period, 48 months से यह आपका reduce कर दिया है, 36th month, ठीक है, तो इस पे base भी question बन सकता है, then next है, IRDII has stated that all pre-existing conditions should be covered after 36 month, regardless of whether the policy holder disclose them initially or not, ठीक है, तो यहाँ पे IRDII ने क्या बोला है, प्रोब्रेट किया है health insurance को, ठीक है, which are based on the pre-existing health conditions after 36 month, ठीक है, next point क्या बोल रहा है, insurance companies can offer only benefit-based policies, which offering fixed cost upon the occurrence of a covered diseases, they are barred from introducing the indemnity-based health insurance policies, which compensate for hospital expenses, ठीक है, now next है, recently in April, the NPCI Bharat Bill Pay Limited, that is NBBL, in association with Dash, कौन से बैंक के साथ, basically इनका जो है collaboration हुआ है, किस दीश के लिए, introduce करने के लिए, National Common Mobility Card on its Bharat Bill Pay platform for the convenience of our travelers, तो answer है आपका हो जागा, यह आपका collaboration किया गया है, State Bank of India के साथ, ठीक है, answer is option number B, now, अब यहाँ पे, इस collaboration के थुरू, जो, basically जो agreement साइन हुआ है, इसके थुरू, आप जो है, NCMC recharge जो है, वो भी कर सकते हो, और भारत बिट पे, ठीक है, अब यहाँ पे, कैसे यह recharge किया सकते है, आप इसे online, basically, top up यह recharge का कर सकते हो, और इसके limit कितनी दी गई है, आपे, up to 10,000 रुपीज की यह limit दी गई है, कि आप online इसको जो है, यहाँ पे, top up कर सकते हो, यह recharge कर सकते हो, इसका, ठीक है, Now, next है, which life insurance company, अब यहाँ पे, इसके tagline क्या हो गई है, यहाँ पे एक तो, इन्हों लोगो चेंज किया है, यह आप देख सकते हो, इसके tagline क्या हो गई है, भारत की उडान बंधन से, ठीक है, Now, अब यहाँ पे, जो बंधन financial holding लिमिटेड है, इन्होंने acquisition कम्प्लीट कर लिया था, एगाँ लाइफ इन्शॉरेंस का, in February 2024, ठीक है, अब आप सोचोगे, बंधन financial holding लिमिटेड गया है, यह बेसिकलिए बंधन बंक के promoter है, ठीक है, जिन्होंने इसे, मतलब एगाँ लाइफ इंशॉरेंस का नाम भी जेंज किया है, बंधन लाइफ, ठीक है, नाव बंधन लाइफ की बात करें, तो इसके MBN CEO कौन है, इनका नाम है सतिश्वर बालगश्नन, headquarters का उंबई महाराश्रा में लोकुरिड है, ठीक है, तो आंसर यहाँ पर आपका हुजाएगा, जो क्रेड कंपनी है, इसको बेसिकली आर्बे ने जो है, लाइसंस प्रोवाइट गया है, तो आफ्ट असा प्रेमेंट एग्रिगेटर, ठीक है, आंसर हुजाएगा, अब अप्शन नमबर बी, अब रेड का हेड़कोर्टर कहा लोगरेड है, बैंगलिडू करनाट का में, इट वस फांड़ेट इन दी यह टूजन एटी, और पाउंडर कौन है, कुनाल शाह, ठीक है, अब यहाँ पर ने बहुत सारी कंप्पनीज को जो है, लाइसंस दिया गया है, अब यहाँ पर ने बहुत सारी कंप्पनीज है, जोमाटो, गूगल पे, जोहो, यॉर्जस पे, ठीक है, डिसेंटरो, अमजोन पेज, ठीक है, अब डेक फिन, जोहो, यह सारी आपके, ऐसी कंप्पनीज है, जिसे, अब यह जो, ठीक है, अब कौन सी, इंडेक परिशिप की गई है, तो आंसर इस, ठीक है, रेन्योफ एनरची, जोह, आंसर आपका बजाएगा, इन उप्शिए अब यह, अब यह जो अग्रीमेंट है, यह साइन के गया है, इंडिया का जो ambitious mission है आपका national green hydrogen mission and जपान का clean energy transition goal इसको धान में रपते हुए यह agreement साइन किया गया है ठीक है अब इस agreement को renew जो कमती है इसकी subsidiary आपकी है renew e-fuels private limited इन्होंने इसके GERA के साथ इसको साइन किया है ठीक है now next point आपका गया बोड़ है जो प्रोजेक्ट है यह utilize करेगा 500 megawatt of high capacity utilization factor renewable energy के लिए to produce green hydrogen अब green hydrogen जो है green hydrogen से related एक चीज़ आपका note करनी है कि इंडिया का aim है इंडिया का target है कि हमें by 2030 हमें जो है produce करना है 5 million tons of green hydrogen ठीक है per year हमको यह produce करना है तो यह ध्यान में रखना है यह इंडिया का goal है अब इसी के साथ साथ इस project का aim क्या है यह भी देख लेते हैं कि हमें produce करना है approximately 1 lakh ton of green ammonia annually by 2030 यह clear है now आप यहाँ पर static information भी देख लेते हैं जैसे renew के founder कौन है ठीक है renew के आपके founder है founder chairman and CEO है सुमन सिना ठीक है headquarters का guru gram हरयान में लोकुरिड है और इससे established किया गया था 2010, 2011 में ठीक है next है the Indian renewable energy development agency IR EDA has set up a new office in a gift city to promote renewable energy projects in a foreign currency the IR EDA was established in which year तो IR EDA जो है इससे established किया गया था 1987 में ठीक है answer here is option number D now अब जो यह office यहाँ पर आपका open किया गया है setup किया गया है इसका काम क्या रहेगा यह क्या यह basically facilitate करेगा financing of our renewable and green hydrogen projects in a foreign currency and इससे क्या होगा यह basically help करेगा in reducing the financial cost for renewable and green hydrogen projects ठीक है ना इसके अलावा यहाँ पर यह भी नोट करना है जो Central Electricity Authority of India है इन्होंने बिजट किया है a storage requirement of nearly 400 GWh by 2030-32 with a estimate investment exceeding Rs 3.5 lakh करोड ठीक है now IR EDA के बारे में बात करें तो इसके current CMD है प्रदीब कुमार दास headquarters का located है आपका New Delhi Delhi में and इसे 1987 में established किया गया था ठीक है now next is in April 2024 the Dinesh Kumar Trapati is appointed as a Dash Chief of Naval Staff of the Indian Army ठीक है तो अभी recently Dinesh Kumar Trapati जो है यह 26th आपके Chief of Naval Staff बने है तो answer आपका हो जाएगा option number B 25th कौन थे इनका नम है Admiral R. Hari Kumar ठीक है या रादा कृष्णन हरी कुमार यह आपके 25th Admiral थे ठीक है बिसिकली 25th Chief of Naval Staff थे आपके जिनकी appointment की गई थी आपकी 2021 में और यहाँ पे जो Dinesh Kumar Trapati जी है यह पहले Vice Chief थे Naval Staff के और अभी इनको Chief of Naval Staff बना दिया गया है clear है now अब बात करते हैं इनके awards की तो जो Dinesh Kumar Trapati जी है इनको आती वर्षिष्ट्री सेवर Medal Award दिया गया है इसी के साथ साथ 9 से ना Medal Award भी इन्होंने जीता है ठीक है Higher Command Course at the Naval Command of United States Naval War College तो यहाँ पे भी इनको अवर्ड दिया गया था prestigious award Robert E. Bateman International Prize ठीक है next है the appointment committee of cabinet has approved the appointment of Dash as a director general of a national security guard तो NSG के डिरेक्टर जनल के नहीं पॉइंट किया गया है इनका नाम है नलिन प्रभाद ठीक है और इन्होंने रिप्लेस किसे किया है दलजीत सिंग चौधरी को इन्होंने रिप्लेस किया है ठीक है जो basically जिनके पास additional charge था डिरेक्टर जनल ऑफ NSG का ठीक है जिसे जिन्हें जो है 2024 में फरवरी 2024 में अपॉइंट किया गया था अब इसके साथ आपको नोट करना है दलजीत सिंग चौधरी जो है इनके पास currently यह सर्फ कर रहे है डिरेक्टर जनल सस्त्र सीमा बलके अब यहां पर अपॉइंट कामेटी ऑफ काबिनेट जो है इन्होंने एक और अपॉइंटमेंट यहां पर किया था ठीक है सपना तिवारी जी का जो special ड दिरू के बाद करें तो इसके डेक्टर कौन है इनका नाम है तपन डिका है एड़कोर्टर है ने डेली डेली वे अड़् फॉर्म्ट इंट इर 1887 ठीक है नेक्सें रिसेंटल अपरल दा आर्पे अप्रूइंट अजीत कुमार केके अज एंडी और इंड प्रूइंट अजीत कुमार केके जो है इन्होंने रेप्लेश किसे किया है जेके शिवन को अब हेड़कोर्टर कहा है नलक्ष्मी बांक का यह लिगड़ है थ्रेशलूर के ला में और इसकी शिवाद की गए थी 1927 में तो यह आपके चेर्मन बनाए गए है है HDFC Life Insurance के ठीक है आंसर है इस और इन से पहले इस पोस्ट पे कौन थे इनका नाम है दीपक परेख ठीक है क्या नाम है दीपक परेख ठीक है इन्होंने बेसिकली डिजाइन दिए था उसके बाद के कीम मिस्टरी को जो है पॉइंट किया गया है आपे ठीक है नाव के कीम मिस श्री निवासन है इनको एडिशनल चार्ज दिया है ठीक है अडिशनल इंडिपेंडेंट डिरेक्टर बनाया है HDFC लाइफ का और इनका टेन्यूर पांच साल का रहेगा ठीक है नाव स्टाटिक इन्फोमिशन देखे तो MDN CEO को है HDFC Life Insurance Company के विभा बदलकर हेटकोर्टर का ल ब्रहमोस सूपर सॉनिक क्रूज मिसाइल टो इनमें से कॉंसी कंट्री है जिने फर्स्ट पैच ब्रहमोस सूपर सॉनिक क्रूज मिसाइल का दिया गया है तो आंसर आपका हो जाएगा इटिस फिलिपिन्स ठीक है आंसर इस ऑप्शिन अबर D ब्रहमोस एरोस्पेस जो है यह जॉइंट वेंजर है DRD को और रश्चिन फेडरेशन का ठीक है जिन्होंने 2022 में जनवरी 2022 में फिलिपिन्स के साथ कॉंट्राक्ट साइन किया था किस दिच के लिए सप्लाइ ऑफ शोर बेस्ट आंटी शेप मिसाइल सिस्टम के लिए ठीक है अब यहाँ पर जो यह अबकी मिसाइल से इसे किस ने बनाया है किस ने प्रोड्यूस किया है व्रहमोस एरोस्पेस प्राइजेशन प्रोग्रम अब इसके स्पीड कितनी है 2.8 माच और इस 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 इफ्लाइट राइट रेंज ऑफ और 290 किलोमेटर्स साथ में ही जो मिसाइल है मिसाइल रेंज इसके एक्टेंड की जा सकती है फो अप टू दी 450 किलोमेटर्स ठीक है यह दियान मरटना है आपको नो नेक्स है विच अमांग दे फारी कंपनी अस रसीड थी फार्स पाच ओफ और इंडिजिनेर्स लीडिंग एज शाल्ट अकुरेटर्स अं एर्वाइक कंट्रोल मॉड्यूल फॉर्प्रों ड्र्ड्डो अरणाटिक है यह आपकी है हेल हिदुसां एर्वनाटिक्स लिमिटेड ठीक है आंसर इस ओप्शन नमबर बी अब अब एडिय ने डेवलाप किया है इन कंपोनेंट्स को इन कॉलाबरेशन विद्धी रिसर्ट सेंटर इम्राथ इन हाइदरबाद तेलंगाना और सेंट्रल मेरिफैक्ट्रिंग टेक्न इन के साथ अन जासकें तो आंसर अपका हो जाएगा इट इस डण बाइदी बुलगेयर एठीक है आंसर इस औक्षिन नमबर दी नाओ जो एम्राबरेशन और एक्सचेंज़ेस हो expertise in a field of auditing between India and Bulgaria, okay, signatories की बात करें, तो यहाँ पर की person आपके थे, acting president of BNO, BNAO, जो basically आपका Bulgarian National Audit Office है, इसके जो president है, इसके जो प्रेजिडेंट है, इनका नम है, Gorasta Grand Chorova Kauz Hareva, ठीक है, इन्होंने और Gris Chandra Murmo, जो current CAG है India के, इन्होंने यहाँ पर M.O.U. sign किया था, clear है, now, Bulgarian क्या बात करें, तो इसके current president है, Ruman Radev, prime minister है, Dimitar, Glavich, capital इसकी क्या है, Sophia and currency है, Bulgarian, ठीक है, now next question है, name the organization that has received the Navratna status from the Department of Public Enterprise, ठीक है, इन्होंने कौन सी organization है, जिसे recently, in month of April Navratna status, जो है, वो दिया गया है, तो answer आपका हो जाएगा, it is National Fertilizer Limited, ठीक है, कौन सी organization है, National Fertilizer Limited, ठीक है, अब इसके current CMD कौन है, Chairman, income managing director, इनका नाम है, यू Sarah Varan, ठीक है, headquarters का लोकरिट है, नॉइडा उत्तर पितेश में, इसकी शुरुबात की गई थी, August 1974, fine, now next question है, name the company that has signed an MOU with the Indus Towers Limited to develop renewable energy projects, तो इन में से कौन सी आपकी company है, जिसने MOU sign किया है, Indus Towers Limited के साथ, ठीक है, किस इच के लिए, develop करने के लिए, renewable energy projects को, तो answer अपका हो जाएगा, it is NTPC Green Energy Limited, ठीक है, which is, जिसे हम NGELB बोलते हैं, ठीक है, answer is optionable C, जो आपकी NGEL है, यह आपकी holy owned subsidiary है, NTPC, ठीक है, it is a holy owned subsidiary of NTPC, fine, now जो MOU है, यह sign किया था है, यहापे Soumya Kanthi Chaudhry, जो Chief General Manager है, NGEL की, and Vikas Porder, जो Chief Financial Officer है, ITL के, ठीक है, Indus Towers Limited के, fine, अब यहापे जो MOU sign किया गया है, basically, यहापे यह दोनों organization मिलके, combinedly develop करेंगे, ठीक है, a grid connected renewable energy based power projects, जैसे आपका solar हो गया, wind energy storage, यह सब कर रहेंगे, ठीक है, next question है, which among the following Indian bank is our featured in a list of top 50 largest bank in Asia Pacific region by assets, 2024 released by the SNP Global Market Intelligence, तो यहाँ पर एक list आपकी release की गई थी, ठीक है, list of a top 50 largest bank in Asia Pacific region by asset, 2024, यह release किसने की थी, SNP Global Market Intelligence ने, अब इस list में, इंडिया के कितने banks feature हुए हैं, तो 3 banks feature हुए हैं, कौन-कौन से यह हैं, एक तो हुगे आपका SDFC bank, State Bank of India और ICAC bank, तो answer क्या हो जाएगा, all A, B and C are correct, ठीक है, answer is option number E, अब यहाँ पे cumulative asset की बात हो रही है, तो इन 3 Indian banks के, जो यहाँ पे cumulative asset हैं, यह आपके exponentially increase हुए हैं, 50.5% year on year basis, और इसका जो है, total asset आपका कितना होता है, 1.51 trillion US dollar का in 2023, तीक हैं, अगर हम इनकी rank की बात करें, तो देखो इस list में, total 50 की list थी, इस list में, State Bank of India जो rank रहा है, यह 20th रहा है, earlier it was 21, तीक हैं, HDFC bank का आपका था 33, और यह पहले 46 rank था इनका, 2022 में, वेरस, ICAC bank जो है, यह इस साल यहां पर feature हुआ है, और इसकी rank थी 48 rank, ठीक हैं, वहीं पर valuation की बात करें, तो SBI की valuation है, आपकी 780.05 billion, next HDFC bank की है, 464.34 billion, and ICAC bank की आपकी valuation है, 265.26 billion की in 2023, clear है, now अब जिसने यह report release की है, उसके बारे में जानते हैं, S&P Global Market Intelligence के बारे में ठीक है, अब इसके President and CEO कौन है, इनका नाम है Douglas L. Peterson, Headquarters का located आपका New York, USA में, and it was established in the year 1917, ठीक है, now अब की points दिक लेते हैं, जैसे, अगर हम overall list की बात करें, तो यहां पर top किया था, Industrial and Commercial Bank of China ने, 2nd number में था Agriculture Bank of China, 3rd में था China Construction Bank Corporation, and 4th में Bank of China Limited, तो जो top 10 आपकी list थी, ठीक है, top 10 banks की जो list थी, इसमें से 6 banks आपके जो है, चाइना से बिलॉग करते हैं, चाइना-based bank है, ठीक है, now बात करते हैं इन points की, जो main bank चाइना-based banks है, they retain its position among the top banks in Asia Pacific region, जैसे कि मैंने आपको बताया, 6 banks आपके यहाँ पर, out of 10 banks चाइना के थे, और यहाँ पर combined total asset, जो है, यह top 4 performing banks की, यह आपकी, जो है, increase हुई है, 10.2% year on year basis, and यह कितना रहा है आपका, 21.91 trillion US dollar का in 2023, जहाँ पर Agriculture Bank ने, सबसे जादा यहाँ पर growth शो की है, which is of 14.3%, तीक है, वहीं पर बात करें, Japan और South Korea की, तो जो Japan के, और South Korea की banks है, वहाँ पर हमें, जो है, in terms of asset, biggest decline देखने को मिला है, as per this report, as per this list, तीक है, अब यहाँ पर combined asset, जो है, Japanese banks के, यह आपके कितना decrease हुए है, 2.5% से, और इसका, आपका कितना asset है, 10.53 trillion US dollar का, वहरेश, South Korea के bank में, 0.9% का decline देखने को मिला है, to 2.66 trillion US dollar, तीक है, यहीं के साथ, तीन Singaporean bank जो है, इनकी आपका combined asset, जो है, यह increase हुआ है, कितना 3.7% से, year on year basis, and it is, 1.40 trillion US dollar, I hope यह clear होगा आपको, so guys, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, तो लाइक and share ज़रू कीज़ेगा, हमाई साथ जुनने के लिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा, अगर आपके बूच सजेशन है, तो you can mail us, at benchmarkstudy00700gmail.com या फिर आप हमें comment section में लिख सकते हैं, तो मैं यह सही next video के साथ, till then take care, have a nice day and all the best for your preparations.